अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपसे ना तो चाइनीज़ राइस की रेसिपी शेयर करूँगी ना पुलाव की, बल्कि ये दोनों चावल मैंने दोनों की रेसिपी मिक्स करके मैंने चावल बनाए थे और वो बहुत टेस्टी बने थे, तो मैंने सोचा आपसे भी शेयर कर लूँ। कभी कभी ना हम डेली रूटीन से थक जाते हैं, डेली एक जैसी चीज़ें खा खा के ना हम लोग थक जाते हैं, फिर दिल करता है कि हम कुछ नया बनाएं। तो कभी आपका भी दिल करे ना कुछ नया खाने को, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए देखें, सबसे पहले मैंने ये चिकन स्टॉक बना रही हूँ। यखनी मुझे चाहिए थी, इसके अंदर मैंने जो हड्डियों वाला चिकन है वो मैंने डाला है। इसकी वीडियो बनाना मुझे भूल गई थी, बट अब आपको मैं बाद में दिखाती हूँ। अच्छा, ये दूसरी तरफ मैंने हाफ प्याले ऑयल लिया है, उसमें मैंने एक प्याज काट के उसके अंदर डाल दिया है, उसको लाइट सा ब्राउन कर लेंगे। अब ये दूसरी तरफ देखिए, ये मैंने यखनी बना रही हूँ। ये मेरा 1.5 पाव चिकन, ये हड्डी वाला चिकन है, और 1.5 पाव चिकन दूसरा है बोनलेस चिकन, वो मैं आपको भी दिखाती हूँ। उसके अंदर मैंने नमक और काली मिर्च पिसी हुई डाल के ना, तो उसके मैं चिकन स्टॉक बना लूँगी। और यहाँ पे मैंने इसके अंदर प्याज ब्राउन हो गया है और इसके अंदर मैंने बोनलेस चिकन 1.5 पाव भी मैंने ऐड कर दिया है। इसको मैं अच्छे से भून लूँगी। ये जब तक इसको भूनते भूनते जब ये वाइट हो जाएगा, इसके अंदर ये नमक डालूंगी, पिसी हुई काली मिर्च और साबुत काली मिर्च, ये इसके अंदर भी मैं ऐड कर दूंगी। और इसके अंदर कोई इसके अंदर मैंने मसाला ऐड नहीं किया, सिर्फ इसके अंदर मैंने यही डाले थे। और प्याज, लहसुन अदरक भी मैंने नहीं डाला, कुछ भी नहीं डाला, सिर्फ प्याज और ये तीन जो मैंने स्पाइसेस डाले हैं बस यही डाले हैं। और इसके अंदर कुछ भी ऐड नहीं करना, बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने बनाया था। अब इसको अच्छे से मैंने भून लेना है, अच्छे से भून लूँगी यहाँ तक ये अच्छी तरह से अंदर तक ये पक जाए। अच्छा, अब जब ये भुना जाएगा तो इसके बाद हम दूसरा चिकन ऐड करेंगे जो जिसका हमने वो यखनी बनाई है। ये तो कच्चा चिकन था ना, तो इसको अच्छी तरह भून लेना है। वो बॉयल हो गया है, तो उसको फिर इसके अंदर जब ये चिकन बोनलेस चिकन भुना जाएगा तो इसके अंदर फिर मैं ये दूसरा चिकन ऐड कर दूँगी। ये हड्डी वाला चिकन है और क्योंकि हड्डी वाले चिकन की जो यखनी है वो ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसको हम यखनी में ही पकाएंगे, ठीक है। ये देखें बोनलेस चिकन है और ये हड्डी वाला भी चिकन है, ठीक है। इसको अब हम अच्छे से भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना क्योंकि ये ऑलरेडी पका हुआ है। बस इसको पता है कि थोड़ा सा भूनना होता है, थोड़ा सा ये कच्चापन जो होता है ख़त्म हो जाए, इसकी जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए, इसलिए हम इसको भूनते हैं। भूनते भूनते मैंने थोड़ा सा इसके थोड़े से रेशे का लिए थे, थोड़े थोड़े से, कि ज़रा वो उसके साथ मैच नहीं हो रहे थे और मुझे थोड़ा सा अजीब सा लग रहा था। बस जो मेरा दिल कर रहा था ना बनाने को, मैंने कहा आज मेरा जो दिल कर रहा ना बनाने को, जैसे मेरे अंदर टेस्ट आ रहा था, मैंने वैसे ही सोच के खुद ही बना लिया। तो वैसे ही रेसिपी बहुत मज़े के चावल बने थे, बड़े लाइट चावल बने थे, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
और मुझे भी बताइएगा कि कैसे चावल लगे आपको। अच्छा, ये देखिए मैंने उसको 5 मिनट भूनने के बाद इसके अंदर मैंने पानी नहीं ऐड किया भूनते हुए। अब भूनने के बाद जो है ना मैंने इसके अंदर वो जो चिकन स्टॉक है वो मैंने डाल दिया है। चावल हमारे 2 गिलास हैं और चिकन स्टॉक जो है ये 4 गिलास है, ठीक है। पानी मैं डबल ऐड करती हूँ, चावलों में जितने चावल होते हैं उससे मैं डबल पानी डालती हूँ, ठीक है। अब ये पानी को बॉयल आने के बाद इसके अंदर मैंने चावल डाल दिए हैं। चावल मेरे 2 गिलास थे, मैंने बताए हैं, वो जो मैंने आधा घंटा पहले भिगो के रख दिए थे। इसको ऐसे पानी खुश्क होने तक इसको पका लेंगे। जब इसका पानी ड्राई होने लगेगा तो मैं बताती हूँ मैंने क्या डाला था। बहुत टेस्टी उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बताती हूँ मैं आपको। यहाँ पे आप इस पॉइंट पे आके नमक चेक कर लेना कि कम ज़्यादा ना हो, ज़्यादा का तो कोई हल नहीं, कम हो तो डाल सकते हैं। अच्छा, ये मैंने हरा प्याज स्प्रिंग अनियन जो होते हैं ना वो मैंने डाले हैं, इसके अंदर ऐड किए हैं इस पॉइंट पे आके, और इसको मैं साथ ही फिर दम पे लगा दूँगी। इसके इतना अच्छा फ्लेवर आया था, बहुत ज़बरदस्त, बहुत लाइट लाइट से चावल हैं और बहुत अच्छा इसका टेस्ट था। और डिफरेंट भी बन गया, डिफरेंट का डिफरेंट और मज़े के मज़े। और ये बहुत इजीली बन भी गए थे, जल्दी बन गए थे। ऐसे होता है ना चाइनीज़ राइस में वेजिटेबल काटो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, इसमें तो टाइम भी नहीं लगा। और वेजिटेबल भी इसके अंदर थी, ये स्प्रिंग अनियन था और चिकन भी था, चिकन स्टॉक भी था, ये सब चीज़ें मिल मिला के ये बहुत टेस्टी बन गए। अब मैंने इसको दम पे लगा दिया है। दम पे लगाने के बाद मैंने ये एक तरफ ये जो है ना एग, मैंने इसके एग के अंदर फूड कलर ऐड किया रेड कलर का, इसको अच्छी तरह फेंट के ये मैंने पका लिया था। तो ये ज़रा कलर ज़्यादा थोड़ा सा तेज़ ही हो गया था, लेकिन फिर भी not bad, वो हमने खुद ही खाने थे, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये कि तो आपको ज़रा लगता है, ये दूसरा कलर मैंने डाला था, वो कलर वो ज़्यादा ही डार्क हो गया था कलेजी कलर का। 2 मैंने एग डाले थे 2 कलर के, आप अपने हिसाब से एक ग्रीन कलर का डाल लें, ज़रा कलर ज़्यादा अच्छा आ जाता है। तो टेस्ट इसका बहुत अच्छा था। आप अपने हिसाब से कलर इसका जो एग्स का चेंज कर सकते हैं। अब इसमें एग्स भी हैं, स्प्रिंग अनियन भी है, नमक और जस्ट काली मिर्च है। आपको पता अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये चावल टेस्टी ही बने होंगे। अब ये फाइनल लुक जो थी उस इन चावलों की ये आई थी। तो ये चावल जल्दी बन गए थे और इसमें कोई वेजिटेबल काटने का रोला भी नहीं था कि जो है ना वेजिटेबल काटने पड़ेंगे, ज़्यादा मेहनत होगी। और ये मेहनत भी इतनी नहीं थी और डिफरेंट भी बन गए थे और टेस्टी भी थे। और ये चाइनीज़ अब आपको समझ आ रही होगी इसकी लुक देखे कि चाइनीज़ राइस भी नहीं है और पुलाव भी नहीं है, लेकिन अलबत्ता ये पुलाव चाइनीज़ राइस का मिक्सचर ज़रूर है। तो उम्मीद आपको ये मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।